हेलो दोस्तों, आज मेरे बच्चों का कुछ अच्छा चटपटा खाने का मन था तो आज मैंने उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी ये देखिए कटलेट्स बना के तैयार किए हैं, वो भी प्रोटीन से भरपूर। तो जब भी आपके बच्चे या बड़ों को घर में किसी को भी खाना हो तो इस तरह से आप कटलेट्स बनाकर तैयार कर सकते हैं। चलिए इसको झटपट से बना ही डालते हैं। इसको बनाने के लिए मैंने ये चने, आधा कटोरी चने और आधा कटोरी से थोड़ी सी ज़्यादा साबुत मूँग की दाल, इनको मैंने रात में भिगोने के लिए रख दिया था और सुबह में मैंने इनको कुकर में नहीं, कढ़ाई में थोड़ा सा पानी डाला और नमक डालकर इसी तरह से ही उबाल लिया है। तो पानी आपको बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, इसी तरह से ही उबालना है जिससे जो इनका प्रोटीन है वो इन्हीं में ही रहे। और ये देखिए मैंने इसी तरह से ही इनको क्रश कर लिया है, बहुत ज़्यादा फाइन नहीं क्रश करना है, मतलब क्रश ही करना है, फाइन इनका पेस्ट नहीं बनाना है। अब इसमें मैं मटर, हरी मटर और ये धनिया ऐड कर रही हूँ और ढेर सारी सब्जियाँ। तो ये देखिए गाजर, इनको बारीक कट ही करना है आपको, और ये कैप्सिकम, हरा प्याज और ये प्याज, तो सारी सब्जियाँ मैं इसमें ले रही हूँ। आपके घर में जो भी सब्जियाँ पसंद की जाती हों आप वो इसमें ऐड कर सकते हैं। आप इसमें पनीर, चीज़ ये भी ऐड कर सकते हैं, मैंने ये ऐड नहीं किए हैं। इसके बाद ही मैं इसमें ये पत्ता गोभी ऐड कर रही हूँ। तो बहुत ही मज़ेदार ये कटलेट्स बनके तैयार होती हैं, वो भी सिर्फ दो चम्मच तेल से ही आप इनको बनाकर तैयार कर सकते हैं। मैंने तो इसमें घी का यूज किया है। ये देखिए क्रश की हुई मूंगफली, ये मुझे बहुत पसंद है इसलिए मैं ये ज़रूर ऐड करती हूँ। आधा कटोरी मूंगफली मैंने इसमें ऐड की है, इनको रोस्टेड किया और क्रश कर लिया है, इसी तरह से ही ये ऐड करना है। अब मैं इसमें हरी धनिया, हरी मिर्च और अदरक तीनों का पेस्ट ऐड कर रही हूँ। इसके बाद ही मैं ये जीरा वन पाउडर ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास ये ना हो तो आप चाट मसाला या फिर आप इसमें मैगी मैजिक मसाला भी ऐड कर सकते हैं, उससे भी काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा। इसके बाद ही टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर दें। बहुत ही मज़ेदार चटपटा ये नाश्ता बनकर तैयार होने ही वाला है। अब चलिए फिर इसमें बाइंडिंग के लिए मैं इसमें अरारोट का पाउडर ऐड कर रही हूँ। तो दो चम्मच मैं इसमें अरारोट का पाउडर ऐड कर रही हूँ। मैं इसको सेलो फ्राई कर रही हूँ इसलिए कम अरारोट का पाउडर ले रही हूँ। अगर आप फ्राई करें तो ज़्यादा ही ऐड करें अरारोट का पाउडर। अरारोट भी ले सकते हैं आप, इसमें कॉर्नफ्लावर भी ले सकते हैं, मैदा ले सकती हैं या फिर बेसन भी। और सभी को अच्छे से मिक्स कर दें। ये देखिए अब इसमें मैं सॉफ्टनेस लाने के लिए आलू का मसाला ऐड कर रही हूँ। मेरे पास आलू का मसाला रखा हुआ था तो इसलिए मैं ये ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास ना हो तो मसाला ना हो तो कोई बात नहीं, आप इसमें उबला हुआ एक आलू ही ऐड कर सकती हैं। अब इसका एक डो बनाकर तैयार करना है तो थोड़ा सा मैं पानी का यूज कर रही हूँ। अगर आपको लगे कि अच्छा खासा ये डो नहीं बन रहा है तो थोड़ा सा ही इसमें पानी ऐड करें। ये देखिए शेजवान सॉस जो मैंने घर पर ही बनाकर तैयार किया है वो मैं ये एक चम्मच ऐड कर रही हूँ। इसको अच्छे से मिक्स करूँगी और ये पूरी तरह से ही डो तैयार हो जाएगा। ये ऑप्शनल, अगर आपके पास ना हो तो कोई बात नहीं।
आप इसमें पाव भाजी मसाला भी ऐड कर सकते हैं, उससे भी काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। बस जैसे ही आपको लगे कि कोई शेप बनने लगा है तो आप समझ जाएँ ये पूरी तरह से ही तैयार हो चुका है। तो ये देखिए, मैं इसको राउंड शेप में बनाकर तैयार कर रही हूँ। ये आप कोई से भी शेप में इन कटलेट्स को बनाकर तैयार कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और यकीन मानिए आपके घर में सभी को काफ़ी पसंद भी आएगी। जब भी खाना खाने का मन ना हो ना, तब भी आप ये बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये देखिए, इसी तरह से ही मैंने इनको बनाकर तैयार किया है। आप भी किसी भी शेप में बनाकर तैयार करें। एक साइड मैंने गैस पर पैन रख दिया है और पैन में मैंने थोड़ा सा घी डाल दिया है। तो मैंने घी का यूज किया है। आप चाहें तो इसमें तेल का भी यूज कर सकते हैं या फिर बटर में भी आप ये सेलो फ्राई कर सकते हैं। तो धीरे धीरे करके मैं आपको सेक कर दिखाती हूँ। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पीनेस आती है इसमें। जो मैंने सब्जियाँ इसमें कट करके यूज की हैं, इनसे काफ़ी क्रंचीनेस आता है। तो इसीलिए आप भी कोशिश करें कि सब्जियाँ इसमें कट करके ही ऐड करें। और ढेर सारी सब्जियों से भरपूर, और आपको पता होना चाहिए चने, दाल, सारी चीज़ें बहुत अच्छी रहती हैं। तो इसीलिए ये नाश्ता आप कभी भी अपने बच्चों के लिए तैयार कर सकती हैं या उनके लंच बॉक्स के लिए भी बनाकर तैयार कर सकती हैं। यकीन मानिए बच्चे हों या बड़े, सभी को काफ़ी पसंद आएगा। और वैसे तो इसके साथ किसी की भी ज़रूरत नहीं है, लेकिन मैंने हरी चटनी बनाकर तैयार की है, टमाटर वाली। तो आप चाहें तो सॉस से भी ये सर्व कर सकती हैं। कैसे लग रही हैं जो बताएं, कोई सजेशन हो तो ज़रूर दें। और मैं फिर से कहूँगी, अगर पसंद आते हैं तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। एक बार इनको ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएंगे। बेल आइकन दबा दें जिससे आपको सारी वीडियोस टाइम टू टाइम मिलती रहे। Thank you.